सब्सक्राइब कीजिए Af studyclass channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम कक्षा 9 की प्रश्नावली जो 8.1 है उससे पहले उदाहरण दिए गए हैं वो इस वीडियो में हम सरल करेंगे। पीछे वाली वीडियो मैंने आपको इसके जो भी प्रमेय थी वो सभी प्रमेय मैंने आपको बता दी है। तो चलिए हम उदाहरण नंबर 1 है शुरू करते हैं। तो आप वीडियो को लाइक कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो देखिए उदाहरण नंबर 1 में लिखा है कि दर्शाइए कि एक आयत का प्रत्येक कोण समकोण होता है। हमें यह सिद्ध करना है कि जो आयत होता है उसके जो कोण होते हैं, जैसे कोण ए, बी, सी और डी, ये है कोण है वो समकोण होते हैं, यानी नब्बे नब्बे डिग्री के होते हैं। तो ये हमें सिद्ध करना है। तो हम ये मानेंगे कि जो आयत है ए बी सी डी उसका एक कोण 90 डिग्री का है, जिसको हम ए मान लेंगे। हम लिखेंगे कि माना A B C D, A B C D एक आयत है। ये हमने एक आयत मान लिया। इसने ये तो कहा है कि आयत का प्रत्येक कोण समकोण होता है, ये हमें सिद्ध करना है। यानी एक आयत है और हमें ये सिद्ध करना है कि इसका जो कोण है वो नब्बे नब्बे डिग्री होते हैं। तो हमने मान लिया कि ए बी सी डी एक आयत है जिसका कोण ए बराबर 90 डिग्री है, यानी कोण ए को हमने 90 डिग्री मान लिया। अब देखिए मैं आपको एक बात बताता हूं कि जो समांतर चतुर्भुज होता है उसको हम आयत कह सकते हैं अगर उसका एक कोण 90 डिग्री का हो, क्योंकि आयत में क्या है, आमने सामने की भुजाएं बराबर होती है, यानी ए बी है वो सी डी के बराबर है और ए डी है वो बी सी बराबर, यानी कहने का मतलब है कि आयत में सम्मुख भुजाएं बराबर होती है। और समांतर चतुर्भुज में क्या होता है, उसमें भी सम्मुख भुजाएं बराबर होती है। तो यानी कि हम आयत को समांतर चतुर्भुज कह सकते हैं, सॉरी समांतर चतुर्भुज को हम आयत कह सकते हैं क्योंकि उसमें आमने सामने। तो इसको हम क्या कह सकते हैं, हम समांतर चतुर्भुज का जो गुण है वो इसमें लगा सकते हैं कि जैसे कौन सा गुण, कि इसके सम्मुख कोण बराबर होना और आमने सामने ही भुजाएं हैं तो समांतर चतुर्भुज का इसमें गुण यूज कर सकते हैं। तो चलिए अब देखिए इसमें हमें जो सिद्ध क्या करना है, हमें ये सिद्ध करना है कि कोण ए तो हमने 90 मान लिया, क्योंकि अगर इसका एक कोण 90 डिग्री है तो ये आयत कहलाएगा। अब कोण बी, सी और डी, यानी कोण बी बराबर कोण सी बराबर कोण डी, इनका यो सॉरी ये है वो नब्बे नब्बे डिग्री के होने चाहिए, ये हमें सिद्ध करना है। यानी कोण बी है वो भी 90 डिग्री सिद्ध करना है, सी भी 90 होना चाहिए और डी भी 90, ये सिद्ध करना है। तो हम क्या करेंगे, इसकी उत्पत्ति में देखिए, उत्पत्ति में हम ये मान लेंगे कि यहां पर ये 90 डिग्री है, तो हम ये कहेंगे कि ये समांतर चतुर्भुज है और समांतर चतुर्भुज को हम आयत कह सकते हैं। तो समांतर चतुर्भुज में क्या होती है, भुजाएं समांतर होती है, तो हम ये कहेंगे कि ए डी और बी सी समांतर है। क्या है, ए डी भुजा समांतर किसके है, बी सी के। ए डी समांतर है बी सी तथा इनके बीच में एक तिर्यक रेखा ए बी है तथा ए बी एक तिर्यक रेखा है, तिर्यक रेखा है।
अब ये तो हमने मान लिया कि ये दोनों समांतर है। देखिए जब समांतर होती है, ये दोनों लाइनें को हम समांतर माने कि ये समांतर है और इनके बीच में एक तिर्यक रेखा आती है, ये मैंने आपको कई बार बता भी चुका हूं मैं ये चीज। इनके बीच में एक तिर्यक रेखा हो तो तिर्यक रेखा के एक ही साइड के जो कोण बनते हैं उनका योग कितना होता है, 180 डिग्री। तो ये हम समांतर चतुर्भुज का जो गुण है वो इसमें लगाएंगे। हम ये कह सकते हैं कि एडी समांतर है बीसी और एबी क्या है, एक तिर्यक रेखा, और तिर्यक रेखा के एक ही साइड के जो कोण हैं उनका योग कितना होगा, 180 डिग्री। यानी कोण ए और कोण बी को अगर जोड़ देते हैं तो क्या होगा, 180 डिग्री होगा। तो हम लिख सकते हैं कि कोण ए प्लस कोण बी बराबर होगा 180 डिग्री। कहां से होगा, इसमें हम कारण लिखेंगे। इसका कारण क्या लिखेंगे कि तिर्यक रेखा के एक ही ओर के अंतःकोण, तिर्यक रेखा के एक ही ओर के अंतःकोण, अंतःकोण। तो ये इसका कारण लिखना पड़ेगा। चलिए ये तो हमने लिख दिया। अब देखिए ए का मान क्या है, 90 डिग्री है, दिया गया है हमें, हमने माना था यहां पर। तो ए की जगह तो हम लिख देंगे 90 प्लस कोण बी की जगह कोण बी बराबर में 180 डिग्री। 90 को माइनस कर देंगे तो क्या रहेगा, कोण बी बराबर 180 माइनस नब्बे, एक सौ अस्सी माइनस नब्बे क्या आएगा, 90 ही आएगा। तो कोण बी बराबर आएगा 90 डिग्री, यानी कोण बी का मान आ गया और कोण ए का मान ये है 90। तो दो तो कोण हमने ज्ञात कर लिए। अब इसमें समांतर चतुर्भुज का कौन सा गुण लगाएंगे कि सम्मुख कोण बराबर होते हैं। तो हम लिख सकते हैं कि कोण बी बराबर 90 डिग्री है तथा कोण ए बराबर है कोण सी के, क्योंकि ये सम्मुख कोण है। तो हम लिख सकते हैं कोण ए बराबर कोण सी और कोण बी है वो कोण डी के बराबर है, कोण बी बराबर कोण डी। कारण क्या लिखेंगे, आपको दोनों का एक ही कारण लिखना है। क्या लिखेंगे, समांतर चतुर्भुज के, समांतर चतुर्भुज के सम्मुख कोण, सम्मुख कोण है। ये आपको कारण लिख देना है, क्योंकि आयत और जो समांतर चतुर्भुज है उसमें दोनों में एक जैसी खास बातें हैं, क्योंकि इसकी भी आमने सामने भुजाएं बराबर होती है। तो उसको हम, यानी कि समांतर चतुर्भुज का नियम क्या है, समांतर चतुर्भुज का ये नियम है कि अगर कोई चतुर्भुज है, जैसे इसमें ये भुजा इसके बराबर और ये भुजा इसके बराबर है, तो इसको हम समांतर चतुर्भुज कह सकते हैं। आयत में भी यही है, ये भुजा इसके बराबर है और ये भुजा इसके बराबर, तो इसको हम समांतर चतुर्भुज कह सकते हैं। तो इसमें समांतर चतुर्भुज का गुण भी लगा सकते हैं। तो चलिए हमने यहाँ पर लिख दिया समांतर चतुर्भुज के सम्मुख कोण है इसलिए ये बराबर है। तो कोण ए का मान 90 डिग्री है तो कोण सी का कितना होगा, 90 होगा। तो हम लिखेंगे कि कोण ए बराबर कोण सी बराबर 90 डिग्री होगा, और कोण बी का मान हमने ज्ञात किया था 90, तो कोण डी का भी 90 होगा। तो हम क्या लिखेंगे कि कोण डी बराबर भी 90 डिग्री। तो इस तरह से आपको ये चारों कोण है उनको 90 90 डिग्री सिद्ध करना है। तो हम लिख सकते हैं कि आयत का प्रत्येक कोण समकोण होता है। नीचे आपको ये लाइन लिख देनी है जो यहां पर लिखा हुआ है कि आयत का प्रत्येक कोण समकोण होता है। तो ये हो गया उदाहरण नंबर 1। चलिए इसके बाद में शुरू करते हैं उदाहरण नंबर 2।
अब देखिए इसका उदाहरण नंबर दो है। इसमें हमें दिया गया है कि एक समचतुर्भुज के विकीर्ण परस्पर लंब होते हैं, यानी एक समचतुर्भुज है ए बी सी डी और हमें ये बताना है कि इसके जो विकीर्ण है वो लंब, लंब का मतलब नब्बे डिग्री का कोण बनाना। तो यहाँ पर ये नब्बे डिग्री का कोण बनता है। एग्जाम्पल के लिए आपको मैं बताऊं तो देखिए, जैसे कि एक ये विकिरण मान लीजिए और दूसरा ये विकिरण, ये दो विकिरण है, इनके बीच में जो यहाँ पर ये नब्बे डिग्री का कोण बनता है, यहाँ पर भी बनेगा, इस साइड में भी बनेगा और नीचे की तरफ यहाँ पर भी बनेगा और इस साइड में, यानी चारों तरफ नब्बे डिग्री का कोण। तो हम किसी एक कोण को नब्बे डिग्री हमें सिद्ध करना है, यानी हम एक कोण को नब्बे डिग्री सिद्ध कर देते हैं तो इसका मतलब ये क्या है, लंब है, विकिरण है वो एक दूसरे पे लंब है, परस्पर लंब होते हैं। तो ये चीज हम सिद्ध कर देंगे, यानी एक कोण को नब्बे डिग्री दर्शा देंगे। कैसे दर्शाएंगे तो देखिए, अब ये हमारे पास में एक समचतुर्भुज है। समचतुर्भुज में खास बात क्या होती है कि समचतुर्भुज में भुजाएं जो हैं, चारों भुजाएं बराबर होती है, चारों भुजाएं बराबर होती है। अब इसमें चारों भुजाएं बराबर है, लेकिन इसमें हम समांतर चतुर्भुज का गुण भी लगा सकते हैं। कैसे लगा सकते हैं कि ये जो भुजा है वो इसके बराबर है। देखिए चारों भुजाएं तो बराबर है, इसलिए ये समचतुर्भुज है, लेकिन हम कह सकते हैं कि ये भुजा इसके बराबर है और ये भुजा इसके बराबर है, सम्मुख भुजाएं भी बराबर है, तो इसमें समांतर, इसको समांतर चतुर्भुज भी कह सकते हैं। तो चलिए इसमें गुण लगा सकते हैं हम समांतर चतुर्भुज का। तो हम क्या करेंगे, इस कोण को हमें नब्बे डिग्री सिद्ध करना है इसको, तो हम क्या करें, अगर ये देखिए, ये मानिए हम कि एसी क्या है, एक सीधी रेखा, सीधी सरल रेखा, और सरल रेखा पे जो कोण है वो कितना बनता है, एक सौ अस्सी डिग्री। देखिए फिर से मैं आपको एक एग्जांपल के लिए बता दूं, ये दोनों विकिरण है, इस विकिरण पे ये कोण हमें नब्बे डिग्री सिद्ध करना है। अगर मैं ये दोनों कोण ले लेता हूं, इधर वाला भी ले लूं और इधर वाला, ये दोनों कोण, अगर ये दोनों कोण एक ही रेखा पे, ये मान लीजिए एक रेखा है, इस पे ये दोनों कोण आ गए। अब ये दोनों कोण यानी ये पूरा कोण कितना बनेगा, एक सौ अस्सी डिग्री बनता है। इस कोण को और इस कोण को हम प्लस करेंगे तो एक सौ अस्सी डिग्री बनेगा। उससे हम इसको नब्बे डिग्री सिद्ध करेंगे। पहले एक सौ अस्सी लिखेंगे कि दोनों कोणों का योग है वो एक सौ अस्सी डिग्री है, क्योंकि एक सीधी लाइन पे ये कोण बनते हैं जो कि रैखिक युग्म बनाते हैं। उसके बाद में हम इसको नब्बे डिग्री सिद्ध करेंगे। कैसे करेंगे, नब्बे डिग्री करने के लिए हमें इधर वाले कोण को और इधर वाले को बराबर करना होगा। वो कैसे करेंगे, एक इधर वाला और इधर वाला त्रिभुज अगर हम सर्वांगसम कर देते हैं तो ये कोण है वो इसके बराबर होगा। तो दोनों को बराबर पहले बराबर करेंगे, उसके बाद में ये रैखिक युग्म वाला नियम लगाएंगे। तो बराबर कैसे करेंगे, सर्वांगसम से। हम क्या करेंगे, एक तो ये त्रिभुज लेंगे और एक इधर वाला त्रिभुज ले लेते हैं, दोनों त्रिभुज को सर्वांगसम कर देते हैं। कैसे करेंगे तो देखिए हमारे पास में क्या है, ए बी सी डी ए के समचतुर्भुज है, सम चतुर्भुज है, और समचतुर्भुज में भुजाएं क्या, चारों भुजाएं बराबर है। तो हम क्या लिख सकते हैं, ए बी बराबर है बी सी, बी सी के बराबर सी डी, सी डी के बराबर ए डी। तो हम लिख सकते हैं ए बी बराबर बी सी, बी सी के बराबर सी डी और सी डी बराबर ए डी, यानी चारों भुजाएं आपस में बराबर है।
चलिए हमें जो सिद्ध करना है वो लिख लें, कोई भी एक कोण नब्बे डिग्री सिद्ध करना है, या तो ये कर दीजिए, इधर वाला, इधर वाला, इधर वाला, कोई भी एक कोण नब्बे डिग्री सिद्ध कर दीजिए। हम इसी को कर देते हैं कि ये नब्बे डिग्री हमें सिद्ध करना है। तो इसका नाम क्या है, यहाँ पर ओ लिख दूं अगर मैं, ये ओ है, ये जो पॉइंट है वो ओ है, ए ओ डी नब्बे डिग्री, कोण ए ओ डी बराबर नब्बे डिग्री हमें सिद्ध करना है। तो इसकी उत्पत्ति में देखिए, उत्पत्ति में अगर हमें नब्बे डिग्री सिद्ध करना है तो उसके लिए पहले इधर वाला ये कोण नब्बे डिग्री, ये दो, इन दोनों कोणों को बराबर करना होगा, और बराबर हो सकते हैं सिर्फ सर्वांगसम से। तो इस त्रिभुज को और इस त्रिभुज को मैं सर्वांगसम करूंगा। कैसे करेंगे, एक तो ये हो गया ए ओ डी और इधर वाला सी ओ डी। तो हम लिखेंगे कि त्रिभुज ए ओ डी व त्रिभुज सी ओ डी में दो त्रिभुज लेंगे, एक इधर वाला और एक इधर वाला, ये उभयनिष्ठ भुजा हो जाएगी इसके अंदर। तो हम क्या करेंगे, ये भुजा है वो इसके बराबर है, ए डी बराबर किसके है, सी डी के, ए डी बराबर सी डी, ये हमें दिया गया है क्योंकि ये एक समचतुर्भुज है इसलिए हमें दिया है। और ये उभयनिष्ठ भुजा हो गई बीच के, दोनों त्रिभुज के काम में आ रही है तो उभयनिष्ठ हो गई ओ डी। तो इसको लिख सकते हैं ओ डी बराबर ओ डी, जो कि उभयनिष्ठ भुजा है, उभयनिष्ठ भुजा। तो दो चीजें हमने बराबर कर दी। तीसरी क्या करेंगे, ये जो विकिरण है वो इस विकिरण इधर आधा आधा बराबर होगा। क्यों होगा, अब इसमें सम, समांतर चतुर्भुज का गुण लगा देंगे, क्योंकि समूह भुजाएं बराबर है तो समांतर चतुर्भुज का गुण तो लगा सकते हैं इसमें। तो हम क्या लिखेंगे कि समांतर चतुर्भुज के विकिरण क्या होते हैं, परस्पर समद्विभाजित होते हैं। तो ए ओ और ओ सी बराबर होंगे। हम लिखेंगे ए ओ बराबर ओ सी। इसमें आपको यह कारण लिखना पड़ेगा कि समांतर चतुर्भुज के विकिरण समद्विभाजित समद्विभाजित करते हैं। ये आपको इसमें नियम लिख, लिखना पड़ेगा इसका कारण। तो ये विकिरण वो समद्विभाजित करते हैं, इसलिए आधा भाग ये और आधा भाग ये दोनों बराबर होंगे। हमने तीन चीजें बराबर कर दी। नियम कौन सा लग गया, एस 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 नियम से, यानी तीनों भुजाएं ही है, तो भुजा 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 नियम से दोनों त्रिभुज सर्वांगसम हो गए। त्रिभुज ए ओ डी सर्वांगसम है त्रिभुज सी ओ डी के। अब दोनों त्रिभुज हमने कर दिए सर्वांगसम, और सर्वांगसम जो त्रिभुज होते हैं उनके संगत कोण बराबर होंगे। तो इधर वाले त्रिभुज का ये कोण और इधर वाले का ये इधर वाला कोण भाई बराबर होगा। तो हम लिख सकते हैं ए ओ डी और सी ओ डी ये दोनों कोण बराबर होंगे। तो हम क्या लिखेंगे, कोण ए ओ डी बराबर होगा कोण सी ओ डी के। कारण क्या लिखेंगे भाई, सी पी सी टी। या आप हिंदी में लिखना चाहो तो हिंदी में लिख सकते हो कि सर्वांगसम त्रिभुज के संगत कोण है इसलिए बराबर है, बराबर कर दिया। अगर मैं इन दोनों, देखिए ये तो बराबर हो गए, यहां तक बात खत्म हो जाती है। अगर मैं इन दोनों कोणों को जोड़ देता हूं तो एक लाइन पे सीधी रेखा के ऊपर ये पूरा कोण कितना बनेगा, 180 डिग्री बनेगा, यानी कि रेखिक युग्म बनाएंगे। तो हम लिख सकते हैं लेकिन कोण ए ओ डी, यानी इन दोनों को जोड़ दें, प्लस सी ओ डी, दोनों को जोड़ दें 180 डिग्री बनेगा। क्यों बनेगा? क्योंकि ये रेखिक युग्म बनाते हैं, रेखिक युग्म, इसलिए 180 बनेगा। तो हमने 180 लिख दिया बराबर में। अब देखिए ए ओ डी और सी ओ डी बराबर है, तो हम क्या करेंगे, ए ओ डी को ए ओ डी रखेंगे और सी ओ डी की जगह ए ओ डी लिख देंगे, क्योंकि दोनों बराबर है, लिख सकते हैं भाई। तो हम क्या करेंगे, कोण ए ओ डी प्लस सी ओ डी की जगह भी ए ओ डी लिख देंगे, कोण ए ओ डी बराबर में 180 डिग्री, ऐसा ही होगा। दो कोण अगर एक जैसे, यानी कि दो प्लस दो कितने होंगे, चार होंगे, तो इनको भी जोड़ देंगे। अब ये ऐसे तो जुड़ते नहीं है, तो ए ओ डी प्लस ए ओ डी कितने होंगे, दो ए ओ डी, तो दो कोण ए ओ डी बराबर में 180 डिग्री, दो गुणा में भाग में आ जाएगा, तो कोण ए ओ डी बराबर में 180 बटे दो, 180 में दो का भाग दिया तो क्या आया, 90 डिग्री, यानी कोण ए ओ डी का मान 90 डिग्री। ए ओ डी कौन सा है, ए ओ डी, ये जो कोण है इधर वाला, ये कितना हुआ, 90 डिग्री। इसका मतलब है समचतुर्भुज के विकर्ण परस्पर क्या होते हैं, लंब होते हैं। लंब का मतलब 90 डिग्री दर्शाना है, तो ये हमने इसको 90 डिग्री दर्शा दिया। इसी तरह से हम इधर वाले को 90 डिग्री दर्शा सकते हैं। सीओडी को 90 डिग्री कैसे दर्शाएंगे, अगर हम यहाँ पर देखिए सीओडी है, इसको सीओडी रखेंगे, एओडी की जगह भी सीओडी लिख देंगे तो सीओडी आ जाएगा, वो भी 90 आ जाएगा। इसी तरह से नीचे वाला है उनको भी कर सकते हैं। तो आप एक कोण को 90 डिग्री दर्शा दीजिए, इसका मतलब ये होगा समचतुर्भुज के विकर्ण परस्पर लंब होते हैं। तो नीचे ये बात आप लिख सकते हो इसके चाहे तो यहाँ पर कि समचतुर्भुज के विकर्ण परस्पर लंब होते हैं। तो ये था इसका उदाहरण नंबर दो। आपको इसमें कुछ गुण हैं वो ध्यान रखने हैं, जैसे कि इसमें समूह भुजाएं बराबर है तो इसको एक समांतर चतुर्भुज का गुण लगा सकते हैं, जैसे कि हमने यहाँ पर लगाया भी है इसमें कि समांतर चतुर्भुज के विकर्ण समद्विभाजित करते हैं। तो इस तरह से तो इस वीडियो मैंने आपको उदाहरण नंबर एक और उदाहरण नंबर दो है दोनों बता दिए हैं। वीडियो अच्छे लगे तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना, और इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना, साथ में बेल आइकन का बटन जरूर दबाना। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक यू.